दोस्तों कहीं आप ताले और गोरे के चक्कर में तो नहीं फ़स गए हैं नमस्कार दोस्तों वेलकम टू माई चैनल रिवीव इक्सपर्ट और आज मैं आपनों के सामने एक अमेरिकन मुवी जून तीन्थ का रिवीव लेके आपनों के सामने आया हूं और यह मुवी 18 प्लस है और यह एक घंड़े 39 मिनट ही मुवी है और आज मैं आपनों के सामने स्प्राइलर फिल्प्री के साथ पोजिटिव पॉइंट निगेटिव पॉइंट और कंक्लूजन के साथ मैं आपको दिवीव लेके आया हूं आपनों के लिए यह कहानी स्टार्ट होती है एक सिंगल मदर की जो कि अपनी टीनेज बेटी को मिस जून 3 कॉंटेस्ट ब्यूटी कॉंटेस्ट में हिस्सा दिलाने के लिए पहसान देती है और सूचती है कि वो उसमें पार्टिसपेट करे और उस कॉंटेस्ट को जीते भी लेकिन उस बेटी की डार कलर होने के वज़े से उसको काफी संगहस करना पड़ता है लेकिन मा ऐसी रहती है मा तो हमेसा महामी है आप लोग कहीं भी देखेंगे मा में सबसे पावत्फुल चीज होती है वो जो जहाए जिस सबसे ताकतवर दुनिया की सबसे ताकतवर चीज मा ही होती है वो बच्चों को जिदर चाहे उदर मोर सकती है तो वो अपने बेटी के लिए उसको आगे बढ़ाने के लिए उसके साथ हमेसा लगी रहती है काफी संगर्स के बहुजूद वो उसको उस मकाम तक पहुचाती है जहां उसे होना चाहिए आप लोग के लिए यह फिल्म बहुत ही अच्छी रहेगी आपको देखना चाहिए इसके पॉजिटिफ पॉइंट में है कि यह फिल्म का डिरेक्शन काफी खुशूर्ती से किया गया है और यह फिल्म काफी inspiring फिल्म है और यह काफी emotionally भी है और negative point में है कि मैं तो यह फिल्म देखा और मुझे तो काफी अच्छी लगी मेरे हिजाब से इसका कोई भी negative point नहीं है क्योंकि इस फिल्म में हर चीज आपको सीखने योग है कुछ ना कुछ आपको सीखना भी मिलेगा और काफी कम टाइम भी मूवी का भी बहुत time duration जारा नहीं है time जितना है उतने में काफी अच्छी movie का direction किया गया conclusion यह है कि इस फिल्म को देखना काफी worth है आपको देखना चाहिए और हर आदमी को देखना चाहिए जिसके मन में यह है कि मैं काला हूं मैं कुछ नहीं कर सकता या मैं गोरा हूं वो गोरा है अंसे मेरे मुझे हर जगा से निराजा मिलेगी कही मेरा कुछ नहीं होगा यह अच्छा है यह बुढ है यह सब चीजें आपको इस film के देखने के बार यह सब चीजें सब संकायाएं मिटे जाएगी तो आपको मेरे तफ से जरूर देखना चाहिए इस film को और अबpakो इस film का रेव्व्यू पसंद आयो overarching तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल न भूले क्योंकि अपको बेल आइकन के तो ही मिलेगा थाइक्यू दोस्तों